तो लगबग सारे रिव्यूज मेरे पास आ चुके हैं और एनफ है यह बताने के लिए कि जो दो दिन का जो एक्जामनिशन था अभी फिलाल के लिए मैं बता रहा हूँ आठ सिफ्ट जो खतम हो चुके हैं उसके आधार के मैं इस विडियो को बना रहा हूँ और मिला जुला सबसे पहला प्रती करिया जो मैं आप सभी को बताऊंगा और जो रखूंगा सामने मिला जुला रियक्शन्स हैं और रियक्शन्स इस प्रकार का कि जिस सिफ्ट में तफ पुछे गये थे वहां पे भी लोगों ने 75 बना लिया है और मेक्सिमम लोगों ने थोड़ा सा कम अठाऊगे हमको तो सारे सिफ्ट के बच्चों को चांटना है और उमीस तारीका भी एक एक एग्जामनेशन है तो दोस्तों मिला जुला रियक्शन्स का सठीक एनलेसिस आपको सिर्फ और सिर्फ इस वीडियो में मिलेगा और मैं आपके गलतियों के बारे में भी से तो असी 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 यही लगबग आप देखिए ना पिछले साल का भी कट अफ देख लिजी आप लेकिन इस साल क्या हुआ इस साल यही हुआ जो हम एक पैटन बेजाते हैं वो पैटन हमारे सामने हुआ नहीं हो पाया मसलन हमारा सबसे पहला टार्गेट सिंप्लिफिकेशन के को धूणना पड़ता है ऐसा नहीं है कि पहले ही आपको दिख जाएगा आपको धूणना पड़ेगा जैसे मैंने पिछले वाले वीडियो में बताया मान लोग धूणते धूणते आपको मिला 27 वा नंबर कोश्चन में आपका सिंप्लिफिकेशन है औ इसको सॉल्व करें और जब आपने सॉल्व करने पे कोशिश करा तो वो फ्रैक्शन वाइज है डेसिमल है बहुत सारे स्क्वेर रूट टाइप का है मतलब ऐसा है कि वो टाइम कंजूमिंग रहा और उससे क्या हुआ कि जो हमारा मास्टर स्टैटेजी था कि पहले हम सिंप नॉंबर सीरीज आप मुश्किल था यार मतलब इट वस नॉट लाइक आरभी कलक लेवल का पेपर रिजिंग का मेरे को कहीं पर कंप्लेंट किसी का नहीं आया जो सिरीज आते हैं जो सिरीज आपने देखा हुगा स्कॉलिंग में इस्यूज लोगों ने फेस करा तो बहुत कुछ रिव्यूज मैं पढ़ लिया हूँ यार अगर मैं बोलने प्याओ ना इट विल टिक मोर दें 25 मिनिट्स कि मैं आपको बता दू कौन से सिप्ट में किस प्रकार के questions पूछे गए थे, the talk is not about कि कौन से question में किस प्रकार के questions पूछे गए थे, the talk is about जिस बंदे ने खराब करा है, जिसका 65 हुआ है, 60 हुआ है, 860 हुआ है, वही सिप्ट में कुछ लोगों ने 75 बना दिया है, now what are his chances of selection, मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो बंदे न उसने दो plan लेके घुसा हुआ था, examination hall में, उसको पता था, कि अगर ऐसा हुआ situation, तो मैं second वाले plan पे switch कर लूँगा, उसको उसने भी ढूणदा, simplification के questions, उसने भी ढूणदा, और जब उसने ढूणने के बाद उसको मिला, it was like, उसको भी समझा आ गया, कि अगर मैं simplification में बात नहीं बनने वाली, ठीक है, तो उसने फिर data interpretation के questions को करा, जो arithmetic के questions को लोग हववा बना दिये थे, यह ऐसा है, वैसा है, थोड़ा सा दिमाग लगा कि उसने उसको भी solve कर दिया, शायद आप भी कर सकते थे, देखिए, आज strategy के साथ हम analysis भी कर रहे है कि गलतिया कहां रही लेकिन हम लोगों ने क्या किया, simplification ढूंड दिया, उसको करना है, जैसे भी करना है, जैसे भी करना है करके, साथ, तीन, चार मिनिट हमने उस चीज़ पे time लगा दिया, and it was a blunder, एक blunder था, बड़ा mistake था, शायद उसको marked for review करके, मतलब इसलिए तो मैं आपको बताता हूँ, ser एक्जाम खराब हुआ है दोस्त, खराब तो हुआ है, लेकिन हमारे chances बनती है क्या, मैं बताना चाहता हूँ, 110% बनता है, देखिए, जहां पे सारे shifts, बराबरी level का होगा, वहां पे normalization काम नहीं करता है, normalization वहां पे काम करता है, एक shift tough आया, एक shift hard आया, एक shift easy आया, उसको बराबर करने के लिए, उसको normal करने के लिए, normalization किया जाता है, RRB clerk उथल उथल वाला shifts है, मतलब अगर आप देखोगे कल वाला और आज वाला, यानि 8 shifts में आपको कहीं आशा नहीं दिखेगा कि सारे shifts बराबरी level करता है, ठीक है, it was something like, कोई easy था, कोई tough था, something like that, वह वहां पे normalization count करेगा, if and only if your accuracy आपका अगर सही रहा हो तो, हो सकता है, जो ज़्यादा tough है, उनको ज़्यादा benefit मिलेगा, ज़्यादा benefit मिलेगा उनको, जहां पे normalization count आता है न, हम जैसे होता है नहीं, हम pray करते हैं कि भया, easy वाला shift में हो जाए, नहीं, pray करिए कि आपका tough shift में हो, औ और उसमें भी अगर आप थोड़ा सा सहियम बढ़ता हैं, और उसमें भी आप accuracy के साथ अच्छे खास item कलनें, तो फिर आपकी तो selection तय होती है, लेकिन ये एक ऐसा exam है, जो हमको पता अभी नहीं चलेगा, ये थोड़ा time लगेगा, right, सारे सिर्ट से खतम होंगे, उसके task ये बहुत जादा difficult बन जाता है, लेकिन reviews को देखके, सारे चीज़ों को समझ के, लग तो रहा है दोस्तों कि जो पिछले साल जिस प्रकार का trend था, कि कुछ states में शायद 79, 79.5 जो cut-off थी, वो शायद इस साल, मेरे को लगता है, 60-70% इस chance ऐसा नहीं होने वाला है, ठीक है, वो आपको hike नहीं दिखेगा, वो hike नहीं दिखेगा, 2-4 marks कम रहेगा, तो ये मेरा अनुमान है, कि आप minus 3 कर लीजे cut-off जो पिछले साल था, कर लीजे, ये मेरा अनुमान है, और मैं अगर सारे states को गिन-गिन क्या भी बताऊं, क्योंकि मेरे को फिर ये भी analyze करना पड़ेग कि कौन से state में कितना vacancies था, ये था, तो it will be again a very difficult task, लेकिन मेरा अनुमान ये है, minus 3 आप कर लीजे, आपका वही cut-off जाएगा, लेकिन आज जो आपने appear करा, that is not your mark, that is your attempt, और वो attempts आपकी marks conversion में सारे shifts को खतम होना पड़ेगा, उसके बात पता चलेगा, हो सकता है कि जो बंद अच्छा बनाया है, congratulations पहले से, क्योंकि आप तो पार हो जाओगे, लेकिन विश्वास है, विश्वास इस बात का, कि mains लिखेंगे, और mains के लिए आपको, मैं आपको फिर से बता रहा हूँ दोस्तों, हमारे पास समय नहीं है, as soon as the time is passing, हम सीधा भी IV-PACE clerk के तरफ बढ़ें आप गाइडिली का मॉक टेस्ट खरीद लीजे, वहाँ पे जितने भी सारे test series हैं, वहाँ पे आपको सारे test series खुल जाएंगे, उसको खरीदीजे, जो भी price दिख रहा है, मेरा coupon को लगाईए आप, SFY 12 तो आपको और extra 12% of डिख जाएगा, रगड के practice करिए, तो अभी practice करें हैं, और means marks ही count होता है selection में, तो आप एक काम करिए, मैंने 671 pages design करा है, और वो design ऐसा है दोस्तों, वहाँ पे आपको सारे chapter wise MCQs मिल जाएगा, और आपको वहाँ थोड़े key notes मिल जाएगे, और 671 pages 1449 रुपीज में, चार दिन अच्छे से बैठीएगा, तो सारे सारे चीजें पतम हो लेंगे, लिंक मैं आपको description box में देता हूँ, जाफिक खरीद लिजे, एंशन मत लिजे, मैं फिर से बता दे रहाँ, दोहरा दे रहाँ दोस्तों, मन बुला रहा है ना, तो हो जाएगा, नमस्कार,